हेलो दोस्तों, welcome to dishanteducation. दोस्तों, रेलवे की तरफ से RRB JE की जल्दी ही notification रिलीज़ होने वाली है। तो इस वीडियो में मैं आपको सारी डिटेल बताने वाला हूँ, क्वालिफिकेशन क्या रहेगी, सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहेगा और वैकेंसी जो बीस हज़ार है उनकी थोड़ी डीप में डिटेल बताऊंगा और अप्लाई कैसे करना है ये भी मैं आपको बताऊंगा। तो वीडियो को आखिर तक जरूर देखें और अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो लाइक करें, कोई भी आपका सवाल है तो कमेंट करें, मैं आपको उसका आंसर दूंगा। और हम वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, जैसा कि जानते हैं कि अभी RRB JE का notification, ऑफिशियल notification नहीं आया है, लेकिन इस वीडियो में मैं आपको जहां तक है एक एक्सपेक्टेड जो वैकेंसीज हो सकती हैं उसका बताता हूं। तो 2024 में हम 20,000 पोजीशन के आसपास एक्सपेक्ट कर सकते हैं, इतना फिगर जो है हमें देखने मिल सकता है वैकेंसीज में। और अगर हम आगे डिटेल में चलते हैं दोस्तों, तो इन वैकेंसीज में जो है जेई इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजीज़ में इसमें वैकेंसीज 29 देखने मिल सकती हैं और केमिकल एंड मेट्रोलॉजिकल असिस्टेंट इसमें तीन सौ सतासी के आसपास वैकेंसी देखने मिल सकती हैं और जेई में आपको जो है 12,844 इतनी वैकेंसीज के आसपास देखने मिल सकती है। डिपोट मटेरियल सुपरिटेंडेंट में 227 के आसपास वैकेंसी देखने मिल सकती हैं दोस्तों। तो इस तरह से जो है टोटल हमारे लिए बीस हज़ार के आसपास वैकेंसीज देखने मिल सकती हैं। ये जो फिगर मैं आपको बता रहा हूँ ये एक एक्सपेक्टेड फिगर है, इससे कम या ज़्यादा भी हो सकती हैं, बट हम इतना एक्सपेक्ट कर सकते हैं 2024 में। दोस्तों, अगर मैं फ़ीस की बात करता हूँ तो जनरल वालों के लिए पाँच सौ रुपये रहेगी, जनरल ओबीसी वालों के लिए, और एससी एसटी कैटेगरीज वालों के लिए ढाई सौ रुपये फ़ीस रहेगी। दोस्तों, अगर हम एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करते हैं तो कैंडिडेट के पास डिग्री होनी चाहिए कंप्यूटर साइंस में बीएससी, कंप्यूटर साइंस में बीसीए किया हो या फिर कंप्यूटर साइंस में बीटेक किया हो। दोस्तों, अगर हम एज लिमिट की बात करते हैं तो 18 से 33 साल एज लिमिट होनी चाहिए, बी मतलब इसके बीच में आपकी जो है एज रहनी चाहिए। और there are higher age relaxation available to individual who fit into distinct categories. तो दोस्तों, आपके लिए जो है एज रिलैक्सेशन पे एक एज रिलैक्सेशन भी आपकी कैटेगरी के अकॉर्डिंग आपको मिल जाएगा। दोस्तों, अगर हम सिलेक्शन प्रोसेस की बात करते हैं तो सिलेक्शन प्रोसेस में सबसे पहले आपका फेज़ वन एग्जामिनेशन होता है जो कि सीबीटी होता है, कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन होता है। इसके बाद आपका फेज़ सेकंड होता है, ये भी कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन होता है। Then इसके बाद में आपका वेरिफिकेशन होगा डॉक्यूमेंट्स का और मेडिकल एग्जामिनेशन होगा। ये इसकी जो है सिलेक्शन की प्रोसेस होती है। अगर हम आगे आगे बात करते हैं कि आपको अप्लाई कैसे करना है दोस्तों, तो अप्लाई करने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना होगा, आपको जो है रिक्रूटमेंट बोर्ड आरआरबी की ऑफिशियल वेबसाइट में जाना होगा, जो भी आपके आपके डिवीज़न में पड़ती है। जैसे अगर आप आरआरबी भोपाल से बिलोंग करते हैं तो आरआरबी भोपाल की वेबसाइट पे जाएंगे, जो भी आपका है उस पर आप जाएंगे। अब उस वेबसाइट पे जाने के बाद आपको क्या करना हैगा, आपको होम पेज पे वहाँ पे अप्लाई के लिए ये notification दिख जाएगा, उस पर आपको क्लिक कर देना है। Then आपको रीड एंड कंप्रहेंड इंस्ट्रक्शन, आपको इंस्ट्रक्शन पढ़ने हैं और वहाँ पे आपको जो है आई I S F button पे क्लिक करना है। वहाँ पे आपको I S F button दिखे, वहाँ क्लिक करना है और देन आपको वहाँ पे चूज़ कर लेना है न्यू नोटिफिकेशन, ठीक है, from the selection that drops down. वहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो वहाँ पे न्यू नोटिफिकेशन न्यू रजिस्ट्रेशन के लिए दिखेगा। देन आपको जो है पूरा फॉर्म जो है एप्लीकेशन फॉर्म है फिलअप कर देना है। आपकी पर्सनल इन्फॉर्मेशन जैसे name, contact details, educational background, ये सब जो है आपको वहाँ पे डिटेल डाल देनी है। उसके बाद जो है आपको अपलोड करना होगा scan copies of your signature. आपके सिग्नेचर फोटो की जो स्कैन कॉपीज़ है उनको आपको अपलोड, अपलोड कर देना है और जितनी भी अदर इंपॉर्टेंट, अ, जो कॉपीज़ हैं उनको आपको अपलोड कर देना है, जैसे आपका एजुकेशनल सर्टिफिकेट हो गए और ये सब आपको अपलोड कर देना है। देन आपको पेमेंट मेड कर देनी है, पेमेंट कर देनी है वहाँ पे जितनी भी एप्लीकेशन फ़ीस है आपकी वो आपको ब-, कर देनी है। उसके बाद आपको सारी डिटेल एक बार डबल चेक कर लेनी है, सारी इन्फॉर्मेशन आप एक बार सबमिट करने से पहले डबल चेक कर लीजिएगा और उसके बाद में जो है आप सबमिट कर दीजिएगा एप्लीकेशन और प्रिंट कर लीजिएगा कॉपी एक अपने पास रिकॉर्ड के लिए। तो दोस्तों ये जो डिटेल थी ये सारी डिटेल थी अप्लाई करने और इस नोटिफिकेशन से रिलेटेड सारी डिटेल मैंने आपको बता दी है। तो जैसे ही नोटिफिकेशन आता है तो मैं एक और वीडियो बना दूंगा डिटेल में नोटिफिकेशन आने के बाद। और बाकी अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। आपका कोई अगर सवाल है किसी भी वैकेंसी से रिलेटेड तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं, मैं उसका आंसर वहाँ पर कर दूंगा। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और हम मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद।